दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपना चैनल आई एंटी हिंदी टेक में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गूगल सर्च से कितना ज़्यादा फ्रॉड हो रहा है इसके बारे में और आप जो है इसे से कैसे बच सकती हैं समाने था हम आपको बता दे कि अगर किसी कंपनी का का इन्फॉर्मेशन चाहिए होता है तो हम लोग गूगल पर सर्च करती हैं अब देखे गूगल पर जो चीज आप सर्च करती है या कोई जरूरी नहीं है कि जो सबसे उपर में आपको जानकारी मिलता है वो सही ही हो और भद जब कोई गराण कोिस नवर पर फ़ोंग करता है तो अमसरी नवर लिए गोर से आप आपने रुप्या को बचाकर घर लाते थे और हम इसा बचाकर रखते थे कैस को क्योंकि यहां पर चेंच होर की ज़्ञादा समझिया थी लेकिन जब डिजड़ payment आया तो digital payment में अब जो है digitally fraud हो रहे हैं जो कि fraud करने का एक तरीका नहीं है बहुत सरे तरीका है मैं आपको बता दू कि यदि आप अपना bank details share नहीं करती है अपना card number पूरा details share नहीं करती है फिर भी आपके साथ UPI के मदद से fraud किया जाता है या फिर कोई link बेज़ कर आप से payment करवा दिया जाता है या फिर वहां से जो है कोई request भेजता है और फिर आप approval देती हो तो वैसे इस तितमी आपके साथ fraud हो जाता है तो सबसे पहले आपको जागरूख होना चाहिए और समझदार होना चाहिए और सबसे पहले में बता दू कि Google पर अगर कोई भी number आप find करती है जैसे Flipcard का number find करती है Amazon का number find करती है तो यह कोई जरूरी नहीं है कि उपर में या फिर किसी अन्य website पर जो number दिया गया है वो सही हो लेकिन आप लोगों का कोसिस सिर्फ इतना होना चाहिए कि जो उसका official mobile application है उसी में जाकर आप लोग जो है contact detail में जाकर काफी असानी से number को find कीजिए और वहीं से contact करने का कोसिस कीजिए अगर मान के चलो कि किसी company का आप number find करती हो जिसका application नहीं है लेकिन उसका official website है तो आप कोसिस यह करो कि उनकी official website से ही आप जाकर contact वाले options में जाकर आप लोग नमबर find करो जब आप Google पर search करोगे ना किसी company का नाम लिखकर उसका contact number तो वह website जरूर आएगा आप ध्यान से देखिएगा वह website जरूर आएगा जो उसका official website होगा तो वहाँ से जाकर आप number निकाले नमबर निकालने के बाद ही आप contact कीजिए और call कीजिए मैं आपको बता दू कि आप किसी भी company के पास call करेंगे किसी भी ग्राहा का दिकारी के पास call करेंगे चाहे वो official ही number हो, genuine हो तो वो आपसे जो है कभी भी ATM card का detail या फिर OTP या password या फिर मान के चलो की UPI pin बेगारा आपसे नहीं खो जेंगे तो आप लोग इस चीज का ध्यान रखोगे उसके बाद आपके साथ विल्कुल भी fraud नहीं होगा अगर आप लोग इस चीज का ध्यान नहीं रखोगे तो आपके साथ definitely fraud होगा और प्रती दिन ना जाने कितने fraud हो रहे हैं तो सबसे पहले आप Google सेर्च करती हैं तो इस चीज का ध्यान रखे कि या जो number है वो हमें official website से मिला है या फिर नहीं मिला है अगर मान कि चलो कि official website उस company का नहीं है या फिर mobile application भी उस company का नहीं है कोई other application पर वह number डाला गया है तो सबसे पहले जब आप उस number पर call करोगे ना तो आप अपने आप में पहले सुनिश्चीत हो जाओ कि हमें किसी भी परकार का personal detail जैसे यहाँ पर जो है अपना debit card number, credit card number या फिर किसी भी परकार का password या फिर किसी भी परकार का OTP वेगरा हम share ना करें साथी साथ इस चीज का आप ध्यान रखेगा कि उनके तरफ से जो call पर link भेजा जाता है और call पर ही बोला जाता है कि आप लोग payment वेगरा कीजिए तो इस चीज का भी ध्यान रखेगा क्योंकि इस चीज को आप जो है अगर ध्यान रखोगे ना तो आपके साथ fraud नहीं होगा क्योंकि उनकी तरफ से जो भी link भेजा जाता है जो भी fraud लोग link भेजती है वो link जब आप open करोगे उसी समय पता चल जाता है कि यहाँ जो है link सही नहीं है तो आप इस चीज का ध्यान रखेगा और आप जो है अपने दोस्तों तक आप अपने आस-पास में यहाँ जागरुक हमारे पास आ रहे थे कि Google पर हमने नंबर सेर्च किया नंबर सेर्च करने के बाद ऐसे ऐसे मेरे साथ fraud हो गया तो इस चीज से आप बच कर रहे है आप अपने मन में यही ठान लिजे कि हमें call के माद्यम से या फिर SMS के माद्यम से या फिर WhatsApp के माद्यम से कोई भी personal detail जैसे trusted website है जो trusted website है या फिर उनका official website है वहीं से हम लोग number लेकर उनसे contact करें क्योंकि वो बातों में उलजाएंगे आपको और बातों में उलजाने के बाद कब आपका खाता detail वगयरा सारा कुछ ले लेंगे ये आपको भी पता उतना नहीं चलेगा और fraud का तरीका जो है बहुत सार हैं इसे हम लोग और आप लोग नहीं पकर सकती हैं नया नया fraud का तरीका आती रहती हैं और नया नया बाते बना कर वो आपके साथ fraud करने की कोसिस करती हैं तो आप जो है हमेशा से धियान रखिएगा साथी साथ वाटसेप पर कोई वी ऐसा link आता है तो उसे directly open करके उसे follow मत क कीजेगा क्योंकि यहां पर हो सकता है कि वाटसेप वेगरा से आपको जो है आपके साथ fraud करने के लिए यह link भेजा गया हो तो उमिद करती हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद उनहीं को आया होगा जो इस वीडियो को गहराई से देखे होंगे और इस बात क अच्छे ढंक से समझे होंगी तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजी अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर सेयर कीजी और नेक्स टाइम से गूगल सर्च करोगे तो जरा खोसियारी से कीजेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है और चैनल पर डाला गया वीडियो पसंद आता है तो आप चैनल को सबस्क्राइब करके इस वीडियो को लाइक करना विल्कुल विना वुले और इस वीडियो से जुड़ी कोई भी सवाल हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएए साथ मैं आपको बता दू कि इस तरह के कारी आप सेयर कर सकते हैं इससे लोगों का मदद होगा हम इस पर वीडियो बनाएंगे और लोगों को बताएंगे कि ऐसे ऐसे जो है अफ्रॉड हो रहे हैं इससे आप बच कर रहे हैं तो मिल भी हैं फिर एक नए वीडियो में हमें दीजिए इचाज़त तब तक चलिए